हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका फिर से नए वीडियो में। दोस्तों आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं गरीबी से क्या आशय है या दोस्तों गरीबी का अर्थ लिखिए। चलिए दोस्तों देख लेते हैं, वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है। दोस्तों आप लोग वीडियो में कंटिन्यू बने रहिए। दोस्तों गरीबी से आशय है, दोस्तों धन का अभाव निर्धनता को जन्म देता है। दोस्तों धन यानी दोस्तों पैसों का अभाव गरीबी को जन्म देता है सिंपल सी भाषा में। और केवल कुछ व्यक्तियों की निम्न आर्थिक स्थिति ही गरीबी को जन्म देती है, बल्कि किसी भी समाज में दोस्तों, किसी भी समाज में आप लोग देखना, व्यक्तियों का एक बहुत बड़ा भाग जब जीवन की बहुत सी आवश्यकताओं को पूरा करने में असमर्थ रहता है, तब इस स्थिति को गरीबी के नाम से जाना जाता है। दोस्तों और इसका आशय यह है कि समाज में अधिकांश मतलब अधिक से अधिक व्यक्तियों को रहने, खाने और पहनने की अति आवश्यक सुविधाएँ उपलब्ध न हों तो इस प्रकार की स्थिति को भी गरीबी के नाम से जाना जाता है। एक बार फिर से हम लोग अच्छे से समझते हैं कि दोस्तों धन का अभाव निर्धनता को जन्म देता है, यानी दोस्तों पैसों की कमी, और दोस्तों पैसों की कमी गरीबी को जन्म देती है। सिंपल सी भाषा में केवल कुछ व्यक्तियों की निम्न आर्थिक स्थिति ही खराब होती है। दोस्तों कुछ व्यक्तियों की जो है मतलब पैसों से कुछ व्यक्ति ही गरीब होते हैं। और दोस्तों किस बल्कि किसी समाज में व्यक्तियों का एक बहुत बड़ा भाग जब जीवन की न्यूनतम आवश्यकताओं को पूरा करने में असमर्थ रहता है। यहाँ पर कहने का इस चीज़ मतलब ये चीज़ कहने की कोशिश की जा रही है कि जब समाज में किसी व्यक्ति मतलब व्यक्तियों का जो बड़ा समूह है, जब किसी जो मेन चीज़ें हैं उन मतलब जो खाने पीने की चीज़ें, जब उनकी आवश्यकताओं को पूरा करने में जब कोई भी मतलब समाज जो असमर्थ रहता है, तो तब इस स्थिति को हम लोग क्या कहते हैं, गरीबी। मान लो गरीबी ना होने का सबसे बड़ा कारण होता है कि अगर किसी के व्यक्ति के पास दो टाइम का खाना, कपड़ा और मकान है तो समझ लो वह व्यक्ति गरीब नहीं है। लेकिन जब किसी व्यक्ति के पास ना तो कपड़ा होगा, ना अच्छे से खाना पीना है, ना मकान है, तो दोस्तों इस स्थिति को हम लोग क्या कहते हैं, गरीबी। दोस्तों इसका आशय यह भी है कि समाज में ज़्यादा से ज़्यादा व्यक्तियों को रहने, खाने और पहनने की अत्यावश्यक सुविधाएँ उपलब्ध ना हो तो इस प्रकार की स्थिति को गरीबी कहते हैं। तो दोस्तों आशा करता हूँ आप लोगों को वीडियो पसंद आएगी। वीडियो को हम लाइक शेयर करना, चैनल पर चैनल सब्सक्राइब करना।